हाँ yes ready three two one start. हर किसान चाहता है कि वह ऐसी फसलों की खेती करे जिससे अच्छा मुनाफा हो और जोखिम भी कम हो विराम। महँगाई के इस दौर में अब खेती किसानी को नए तरीके से करना बहुत ज़रूरी हो गया है विराम। सामान्य फसलों को उगाने से अच्छा है कि विशेष फसलें खास तरीके से उगाई जाएँ विराम। ऐसे में किसान उन फसलों की खेती करने पर जोर दें जिनकी उन्नत खेती कर वे मुनाफा हासिल कर सकें विराम। आज कई ऐसे किसान हैं जो बेहतर उर्वरक एवं मशीनों आदि के सही प्रयोग से उन्नत खेती कर बाजार में अच्छे दाम हासिल कर रहे हैं विराम। यह ठीक है कि केंद्र सरकार किसानों की आमदनी दोगुनी करने का लक्ष्य लेकर काम कर रही है, मगर किसान जब तक परंपरागत खेती से अलग हटकर कम समय और कम लागत में बेहतर फसल उत्पादन नहीं करेंगे तब तक यह लक्ष्य प्राप्त करना मुश्किल है विराम। इसके लिए किसानों को परंपरागत धान, गेहूँ और गन्ने से हटकर सब्जी, फल और मोटे अनाजों की खेती की ओर मुड़ना होगा विराम। पैरा। मालूम हो कि पारंपरिक खेती में आने वाले खर्च और फसल से होने वाली आय में भारी अंतर से किसान कर्ज के बोझ तले दबते जा रहे हैं विराम। किसान साल भर धान, गेहूँ और गन्ने की परंपरागत खेती में हाड़ तोड़ मेहनत करते हैं, लेकिन अत्यधिक बरसात या सूखा पड़ने या अन्य प्राकृतिक मार पड़ने से कई बार उनकी मेहनत रंग नहीं लाती विराम। लिहाजा उनकी आर्थिक स्थिति बिगड़ जाती है विराम। वहीं कुछ किसान ऐसे भी हैं जो पारंपरिक खेती को भूलकर नकदी फसलों की खेती कर फायदा उठा रहे हैं विराम। फल और सब्जियां प्रति हेक्टेयर कहीं ज़्यादा आमदनी दिलवाती हैं विराम। आज किसानों को अधिक लाभ तभी मिल पाएगा जब वे नकदी फसलों की बुआई करेंगे विराम।
छोटे और सीमांत किसान सब्जियां बो कर और पशुधन बढ़ाकर अपनी आमदनी में इजाफा कर सकते हैं विराम। विभिन्न प्रकार की फसलें उगाने के लिए किसानों का खर्चा भी कम आएगा विराम। बहुत जल्दी खराब होने वाले उनके उत्पादों की बिक्री, भंडारण और ढुलाई के लिए उन्हें कम रुकावटों का सामना करना पड़ेगा विराम। पैरा। फिर भी इक्कीसवीं सदी के दो दशक बीतने के बाद भी हमारे किसान बीसवीं सदी के कृषि ढांचे के तहत ही काम कर रहे हैं, जिसका खमियाजा खुद उन्हें और देश को भुगतना पड़ रहा है विराम। हमारे अन्न भंडार लबालब भरे हैं विराम। ज़रूरत से बहुत ज़्यादा अनाज उत्पादन होने के बावजूद भारत अपनी उपजा का महज दो दशमलव पाँच फीसद ही निर्यात करता है विराम। यह निराशाजनक हालत दशकों से बड़े सुधारों के लिए चीख पुकार मचा रही है विराम। एक किलोग्राम चावल के उत्पाद में भारी मात्रा में पानी की ज़रूरत पड़ती है विराम। गेहूं, कपास, गन्ने आदि की फसलों में भी पानी की बहुत खपत होती है विराम। जाहिर है विकास, जलवायु परिवर्तन और किसानों के कल्याण की दृष्टि से आज हमें एक नई हरित क्रांति की ज़रूरत है। संपूर्ण विराम।